Welcome viewers, आपका स्वागत है मेरे चैनल Jyoti's Recipe पर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं kanda poha. वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। So now let's cook together. तो पोहा बनाने के लिए हमें चाहिए दो कटोरी मोटा पोहा। इसे हमें पानी से धोना है। अब एक छन्नी में हमें पोहे को डालना है और पूरा पानी निकालना है और पोहे को अच्छे से फैलाना है और ढक कर रख देना है। इसके लिए हमें चाहिए हरा प्याज, मूंगफली, अपना नॉर्मल प्याज और आलू। साथ ही साथ हल्दी, राई, जीरा, मीठा नीम, हरा धनिया और हरी मिर्ची। अब एक पैन में तेल लेकर हमें आलू को अच्छे से फ्राई करना है। आलू खूब अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे निकाल कर प्लेट में रखेंगे। एक चम्मच तेल और डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच राई। राई अच्छे से चटक जाने पर डालेंगे एक चम्मच जीरा, मीठा नीम, हरी मिर्ची और प्याज डालकर थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। प्याज को हमें चलाते रहना है। प्याज हो जाने पर अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी, नमक और मिक्स करेंगे। हल्दी और नमक मिक्स करने के बाद हम डालेंगे आधा कटोरी मूंगफली और धनिया डालकर मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे फ्राई किए हुए आलू और उसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। और थोड़ा धनिया डालेंगे, जिससे पोहे का स्वाद अच्छा आता है। अब भिगे हुए पोहे डालकर मिक्स करेंगे।
और अब आती है एक टिप की बारी। पाँच छः कलियाँ लहसुन की और थोड़ा सा कच्चा जीरा, इसे हमें कूटना है और पोहे में डालना है, जिससे पोहे का स्वाद दुगुना होगा। ये टिप आप ज़रूर आजमा कर देखिए। और अब हम पोहे को अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ ही साथ अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच से भी कम पीसी हुई चीनी, जिससे सभी चीज़ें बैलेंस हो जाएगी। पोहा तैयार हो गया है और अब हम इसे धनिए से गार्निश करेंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then, bye bye.